नहीं नहीं हमें तो नहीं पढ़ना इसमें, हमें क्यों कोर्ट के धक्के खाने पड़ेंगे। अगर एक कोई पुलिस स्टेशन आपकी रजिस्ट्रेशन नहीं कर रहा है एफआईआर की, तो आपके पास एक हमारा एक नया चेंज आया है जिसमें एक विक्टिम सेंट्रिक अप्रोच रखी है। बैठे बैठे आप कहीं से भी एक अपनी कंप्लेंट दर्ज कर सकते हैं। पीआईबी के द्वारा एक वार्तालाप सेशन रखा था हमारे प्रेस के सहयोगियों के साथ और हमारे लॉ स्टूडेंट्स भी थे। सो बेसिकली जो हमारे जो तीन लॉज हैं, जो मेन हमारी तीन बुक्स हैं, IPC, CrPC and Indian Evidence Act, उसकी जो हमारे न्यू चेंजेस आए हैं, जो कि हमारे BNS, BNSS and BSA, तो उसके बारे में हमारा एक अवेयरनेस ये वर्कशॉप थी जिसमें ये बताया गया कि क्या क्या चेंज हुआ है। लोगों को लग रहा है कि पता नहीं ऐसी क्या बड़ी चीज़ हो गई है कि जो शायद बहुत लोगों को मासेस में समझ में नहीं आ रही है। ये एक बहुत ही अच्छा हमारा एक नया चेंज आया है जिसमें एक विक्टिम सेंट्रिक अप्रोच रखी है। एक तो justice for all, at the same time transparency की ध्यान में रखा गया है। एक सुविधा और लेके आए हैं electronic evidence, electronic statement, e summons के द्वारा बैठे बैठे आप कहीं से भी एक अपनी कंप्लेंट दर्ज कर सकते हैं। तीन दिन के अंदर जाके आप अपने हस्ताक्षर उसमें देके अपनी एफआईआर रजिस्टर कर सकते हैं। अगर एक कोई पुलिस स्टेशन आपकी रजिस्ट्रेशन नहीं कर रहा है एफआईआर की, तो आपके पास एक प्रोविज़न है कि आप एक कंसर्न्ड एसपी को जाके ताल्लुक़ करें और उसके बाद अगर एसपी भी चौदह दिन के अंदर अंदर इंक्वायरी करने के बाद भी अगर कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं तो आप जुडिशल मैजिस्ट्रेट के पास जा सकते हैं। आपके ऊपर कभी कभार ये ऐसे भी हो सकता है कि गलत आरोप लगने की गुंजाइश होती है, तो उसमें जो जुडिशल मजिस्ट्रेट है वो एक बार एक्यूज्ड को बुलाएंगे, एक बार वो पता करेंगे, आ, पुलिस से एक रिपोर्ट लेंगे, उसके बेसिस पे आप जुडिशल मजिस्ट्रेट के थ्रू अपनी एफआईआर रजिस्टर करा सकते हैं। बहुत सारे चीज़ें और भी आई हैं, जैसे कि फॉरेंसिक टीम्स, जो भी सात साल से ऊपर की सज़ा होगी उसमें FSL की एक टीम जाएगी एविडेंसेस को कलेक्ट करने के लिए। ये एक बहुत ही अच्छा तरीका है जिसमें आपका जो साइंटिफिक एविडेंसेस जो कोर्ट में हम दाखिल करते हैं उसकी जो सैंक्टिटी है वो बरकरार रहती है और इसमें कोई भी ह्यूमन इंटरफेस को हमने मिनिमाइज़ कर रहा है, जिसकी वजह से कि कोई भी जो केस होता है वो कम से कम एविडेंस के बेसिस पे उसमें एक्विटल ना मिले किसी को भी। एक स्पीडी जस्टिस सिस्टम की इसमें बात की गई है जिसमें टाइम विद इन टाइम हर लेवल पे आ, ये टाइम बाउंड किया गया है मैटर। आपको अगर जजमेंट भी अगर दे दी है, कंक्लूसिव जजमेंट हो गई, तो विद इन फोर्टी फाइव डेज़ उसकी फाइनल जजमेंट की कॉपी विक्टिम को मिल जानी चाहिए। नहीं तो हमने देखा है तारीख पे तारीख लगती रहती है। तो जैसे डिसमिसल की, डिस्चार्ज की, विड्रॉल की जो भी पिटिशंस होती हैं उसको भी टाइम बाउंड किया गया है। सो इसके बाद हमारा जो पूरा जस्टिस सिस्टम है, जो कि एक पुलिस की एफआईआर से शुरू होके फाइनल जजमेंट तक जाता है, जिसमें बहुत पहले साल लग जाते थे, अब वो कोशिश है कि वो पूरी की पूरी तीन साल के अंदर ख़त्म हो जाए।
मैं जो हम लोग को पता है कि जो पुलिस डिपार्टमेंट है वो पब्लिक वेलफेयर के लिए काम करता है, पब्लिक वेलफेयर के लिए वो लोग हर समय बैठता है काम के लिए। तो आपको क्या लगता है कि ऐसा कौन कौन सा सिचुएशन आ सकता है जिसमें अगर पब्लिक अगर कुछ इंडिविजुअल एफआईआर वगैरह दर्ज करना चाहते हैं लेकिन वो लोग अगर रिजेक्ट करते हैं, तो ऐसा कौन कौन सिचुएशन हो सकता है जिसमें ये अ, दे- देखा जा सकता है कि मजिस्ट्रेट तक जाने तक भी मजबूर हो जाते हैं?
देखिए, कई बार ऐसा होता है कि आप एक लेके आए हैं कंप्लेंट और उसके साथ ही आप एविडेंसेस दे रहे हैं, लेकिन इंक्वायरी की जो गुंजाइश यहाँ पे आई है, कभी-कभार ये भी होता है कि आप विक्टिम नहीं होते, आप एलेज्ड पार्टी बन जाते हैं और उसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा सफ़र करते हैं। तो वो वाली सफरिंग फॉर एन एलेज्ड कि गलत फ्रिवलेस कंप्लेंट्स ना हो, और फ्रिवलेस कंप्लेंट्स होती हैं, ऐसी कोई नई चीज़ नहीं है जो सौ में से शायद एक आती हो, ऐसा नहीं है। काफ़ी फ्रिवलेस कंप्लेंट्स होती हैं जिसकी वजह से विक्टिमाइजेशन ऑफ the alleged बहुत ज़्यादा होता है। तो उसकी वजह से इंक्वायरी का एक कॉन्सेप्ट डाला है जिसमें वो इंक्वायरी करेंगे और फिर उसके बाद अगर कुछ निकल के आता है then obviously police already bound to register the FIR and police also knows कि इसके बाद वो कोर्ट में जाएंगे ही जाएंगे। तो हम हम भी ऐसे नहीं करते कि we wait for the court order to register the FIR, we also do that. It is our bread and butter, we work for it.
Ma'am, awareness create करने के लिए, स्प्रेड करने के लिए, अवेयरनेस फैलाने के लिए, ताकि ये नया जो रूल आया है इसको फॉलो अप करने के लिए, इसका जो क्राइटेरिया है, इसका जो रिक्वायरमेंट, जो भी आपका जो ऑनलाइन का जो प्रोसेस है, उस उसको अवेयरनेस के लिए पुलिस डिपार्टमेंट के थ्रू से क्या क्या स्टेप वगैरह आगे ले रहे हैं वो लोग?
देखिए, हर एक डिस्ट्रिक्ट को अवेयरनेस के लिए दिया गया है। पहली तारीख को हर एक पुलिस स्टेशन ने अवेयरनेस की छोटी छोटी वर्कशॉप्स रखी है, पोस्टर, बैनर्स, पैम्फलेट्स हमने सर्कुलेट किए हैं। एंड मैं ये जो तीन तारीख को रखा गया है ये मैं, मैंने ही डेट दी थी। So this is also part of the awareness campaign and what better than media can do. So media, I think, is the fourth pillar and the, I think it should be the strongest pillar. So we chose the strong, strongest one. अच्छा, आपके दो क्वेश्चंस है। Number one is community service. So community service is basically for the non heinous crimes, कि जैसे पाँच हज़ार तक की चोरी हो गई तो उसको आपने कम्युनिटी सर्विस दे दी। जो फर्स्ट टाइम ऑफेंडर्स हो गए आप उनको कम्युनिटी सर्विस की पनिशमेंट दे रहे हैं। ये एक रिफॉर्मेटिव अप्रोच होती है कि एक लड़का जिसके पास सुविधाएं नहीं हैं वो ही थोड़े इन्हीं चीज़ों में जाता है, एक अच्छे ख़ानदान वाला नहीं जाएगा। तो हम उसको एक चांस देते हैं कि ठीक है वो शायद से ठीक हो जाए, नहीं तो हम ज़िंदगी भर के लिए क्रिमिनल बना देंगे। So this is the reformative approach. Secondly, आपने जो दूसरा बोला कि पॉक्सो केसेस हैं तो विक्टिम होता है, तो उसके आप देखेंगे कि डेथ पेनल्टी तक गए हैं। तो ऐसा नहीं है कि ये वाले केसेस में ये यूज़ होएगा। बाकी पॉक्सो एंड रेप केसेस को हम बहुत स्ट्रिंजेंटली लेते हैं। उसकी जो आप देखेंगे कि प्रोविजंस भी हैं, POCSO is a special act, तो उसके जो प्रोविजंस भी हैं, उसके जो प्रोसीजर्स हैं, that is that has not changed, the special act has not changed at all. So जिससे हम पहले आ रहे थे वो वैसे का वैसा ही रहेगा। देखिए, जो ई समन्स का कॉन्सेप्ट है वो ये होता है कि जो एक डिले होता है कि वहाँ पे भेजा वहाँ पे नहीं मिला, person is on a move, migration तो ऑब्वियसली है ही है, तो हम क्या करते हैं, हमें घर का पता पता होता है, हम वहाँ पे एक सम्मन भेजते थे पहले, अब वो हो गया वो उसके फ़ोन पे आ जाएगा। एंड मैंने वही वाला आपको बोला है कि आजकल जो भी किसी भी प्रोडक्टिव एक्टिविटी में है उसके पास इंटरनेट है, उसके पास फ़ोन है, तो ऐसा नहीं हो सकता है कि उसके पास बेसिक चीज़ें नहीं है। तो दूसरा वाला जो पर्चा है वो तो जाता ही जाता है, आपका एक ई सम्मन का एक एक्स्ट्रा प्रोविज़न आ गया है जिसकी वजह से एक हम स्पीडी ट्रायल में हम जा सकते हैं कि हमने सम्मन दे दिया, अब उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है एक्यूज्ड की कि वो आए। और दूसरा जो इलेक्ट्रॉनिक स्टेटमेंट्स हैं, जैसे विक्टिम की भी है, अब वो कहीं और पे है और उसकी कभी एक और स्टेटमेंट चाहिए या विटनेस की स्टेटमेंट चाहिए, तो हमेशा होता था कि वो उसको एक जगह से दूसरी जगह आना पड़ता था। एक witness is a help to the victim. अब वो हेल्प के लिए क्यों आएगा, कितने लोग ऐसा करते हैं, तो उनको भी एक मोटिवेशन के लिए कि भाई उनको अपनी जगह से नहीं जाना पड़ेगा ज़्यादा दूर, तो जो स्टेट गवर्नमेंट का जो सेंटर पॉइंट होगा, जो कि वो सेंटर बनाएंगे, वहाँ पे जाके वो अपना वीसी के थ्रू, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू अपनी स्टेटमेंट दे सकते हैं। तो जो विक्टिम्स भी जो बैकआउट कर जाते थे कि नहीं नहीं हमें तो नहीं पड़ना इसमें, हमें क्यों कोर्ट के धक्के खाने पड़ेंगे, तो वो वाली चीज़ जो होती थी, हमने वो चीज़ को करेक्ट करने के लिए ये वाली प्रोविज़न आया है।